बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान से मैं उमर और आप देख रहे हैं Cricket With Umer Afzaal. Channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, INSTAGRAM में मुझे फॉलो करें, इंस्टा लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जितने मेरे इंडियन दोस्त देख रहे हो सबको नमस्ते। इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड दूसरा टेस्ट मैच डे टू, इसके ऊपर बड़ी डिटेल के साथ आज बात करूंगा। देखो अब बात अब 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 मुझे भी अब मेरा भी फर्ज आ गया कि अब वो बात की जाए जो बात करनी चाहिए। लिटरली बता रहा हूं, मैं इंडियन क्रिकेट का बहुत बड़ा फैन हूं और सबको आप सबको पता है यार, मैं जिस इंडियन क्रिकेट का बहुत ही मतलब एक वो क्या गहराई वाला फैन हूं। मैंने बड़ा डीपली जाके इंडियन क्रिकेट को फॉलो किया हुआ है, बड़ा देखता हूं मैं। और मेरा फेवरेट प्लेयर है विराट कोहली। विराट कोहली के बगैर भाई मैं उठता नहीं हूं सुबह। विराट की बैटिंग देखते देखते मैं बड़ा हुआ हूं। विराट की बैटिंग देखते देखते क्रिकेट मेरी पसंदीदा गेम बनी है। तो भाई आज बात करनी पड़ेगी और आज बड़ी डिटेल के साथ बात करनी पड़ेगी, इसके ऊपर बात करेंगे। और Pakistan versus England third test match day two, इसके ऊपर भी बात करेंगे। पाकिस्तान अच्छा खेला है, इसके ऊपर बात करेंगे। और वो इमर्जिंग एशिया कप <clears throat> श्रीलंका ने पाकिस्तान ए को पकड़ के पेल दिया है। हमारा पीएसएल का टैलेंट धुल गया और ऐसा धोया पकड़ के, इससे पता चलता है कि पीएसएल फारग लीग है, क्योंकि पीएसएल की इस टैलेंट के आगे दो टीमें ही तो आई थी, एक इंडिया I थी, एक श्रीलंका आई थी, दोनों ने पकड़ के कुचल दिया। मतलब आप यूएई को या यूएसए को हरा के अगर आप तीस मार खान बन रहे हो तो मेरे घंटे पे चढ़ जाओ। इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं India versus New Zealand second test match day two. देखें इंडियन टीम पिछले बारह सालों से घर में हारी नहीं है, फुल डोमिनेट करती है, चाहे ऑस्ट्रेलिया आ जाए, चाहे इंग्लैंड आ जाए, चाहे न्यूजीलैंड भी आया है, साउथ अफ्रीका भी आया है, इंडिया ने प्रॉपर डोमिनेट किया है। और इंडियन टीम किसी को अपने पास भी नहीं थी आने देती। अब तो इंडिया ने पिछले कई सालों से बाहर जाके भी डोमिनेट करना शुरू कर दिया था। साउथ अफ्रीका में जिस तरह इस साल डोमिनेट करके आए हैं, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में ऑस्ट्रेलिया में जाके जीत के आते हैं, इंग्लैंड में जाके अच्छा अच्छा करके आते हैं, जीत के आते हैं। और इंडिया इस टाइम डब्ल्यूटीसी फाइनल खेलने की, तीसरा फाइनल खेलने की रेस में भी आ चुकी हुई थी, आ चुकी है भी, अभी भी नाइन्टी परसेंट चांस है इंडिया खेलेगा। देखिए अब मसला क्या है, मसला सर ये है कि न्यूजीलैंड इतनी कोई बड़ी टीम तो है नहीं, एशियन कंडीशन की बात कर रहा हूं, वैसे वो बहुत बड़ी टीम है। एशिया में न्यूजीलैंड को इतना अच्छा खेलती नहीं है, सबको पता है। स्पिन के आगे कोई ओवरसीज टीम जो स्पिन के आगे आके जो सबसे ज्यादा कांपती है ना, वो न्यूजीलैंड है, जो स्पिन को अच्छा खेल नहीं पाती।
और न्यूजीलैंड अच्छा खेल रही है, इसका मतलब क्या है? क्यों अच्छा खेल रही है? क्या न्यूजीलैंड इस वजह से अच्छा खेल रही है कि इंडिया बुरा खेल रहा है? क्या न्यूजीलैंड इस वजह से अच्छा खेल रही है कि न्यूजीलैंड बहुत अच्छा खेल रही है? अब इसमें चीजें आपने पकड़नी है। आज देखें डे टू था, इंडिया ने अपनी बैटिंग का आगाज किया, एक विकेट आउट थी। शुभमन गिल और जायसवाल ने शुरू में अच्छी इनिंग खेली, लाइक सेट नजर आ रहे थे दोनों। उसके बाद फिर जब विकेट्स गिरी हैं और उसके बाद जो है वो जायसवाल ने तीस किए, शुभमन ने भी तीस किए, ठीक थे। विराट कोहली पे आता हूं। विराट कोहली, मैं विराट कोहली का बहुत बड़ा फैन हूं, सबको पता होगा। मेरी मोबाइल की लॉक स्क्रीन, होम स्क्रीन के ऊपर इनके जो वॉलपेपर होते हैं वो भी विराट कोहली के ही होते हैं। और अभी भी इसी मोबाइल पर उस जब जिस पे शूट कर रहा हूं दोनों पे विराट कोहली की वॉलपेपर लगी हुई है। विराट कोहली के साथ मसला चल क्या रहा है? देखें विराट कोहली बहुत बड़ा प्लेयर है। विराट कोहली को प्रूव करने के लिए रन तो करने नहीं पड़ेंगे कि जी मैं विराट कोहली हूं अब मुझे रन करने पड़ेंगे तो यार ये मैं तो बड़ा प्लेयर हूँ। विराट कोहली बहुत बड़ा प्लेयर है। विराट कोहली इतना बड़ा प्लेयर है कि मतलब मैं आपको उसके स्टैट बताने शुरू कर दूं ना तो भाई वक्त कम पड़ जाएगा, इतना बड़ा प्लेयर है वो। लेकिन विराट कोहली के बल्ले से रन क्यों नहीं आ रहे? देखें एक बात मैं आपको बताता हूं, विराट कोहली की वो टेस्ट में पीक नहीं है, ये सबको पता है। विराट ने वनडे में अच्छा किया, विराट ने टी ट्वेंटी में फाइनल में बहुत अच्छा किया, विराट की टेस्ट में पीक नहीं है, ये सबको पता है। टेस्ट में डिप आया हुआ है। ये देखो एक जो ट्रू फैन होगा ना वो बात को समझेगा। आप जितने मेरे और जितने भी हम विराट कोहली के फैंस हैं हमें इस बात को समझना पड़ेगा। विराट का टेस्ट में डिप आया हुआ है। अभी मैं एक स्टैट पढ़ रहा था, देख रहा था, जिसमें विराट कोहली के तैंतीस की एवरेज है 2020 के बाद इन टेस्ट क्रिकेट, जिसमें दो हंड्रेड है सिर्फ। एक हंड्रेड विराट ने किया था वेस्ट इंडीज में और एक हंड्रेड है विराट कोहली का उधर जो है वो नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, वो जो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट किया था वन एटी समथिंग आखिरी टेस्ट मैच में। उसके बाद सेवेंटीज बड़े हैं विराट कोहली के। देखो ये मसला नहीं है, मसला ये है कि विराट कोहली के बल्ले से रन क्यों नहीं आ रहे। क्या विराट कोहली, कुछ लोग अब जो घंटे हैं फजूल, जिनको क्रिकेट का मेरे एल का भी नहीं पता, वो फजूल बातें कर रहे होते हैं विराट कोहली खत्म हो गया। अरे खत्म नहीं हुआ, वो मेरे, मेरे चपेड़े ना खाए ना, खत्म नहीं हुआ। वो आपकी तरह नहीं है, जब उसको लगेगा ना वो खुद ही क्रिकेट छोड़ देगा। बेटा इंडिया, ये तो मेरी मेरे साथ एग्री करोगे ना कि इस टाइम इंडिया के साथ थोड़ी सी बैड लक भी चल रही है। वही जडेजा है, वही अश्विन है, वही बुमराह है, वही पिच है, स्पिन ट्रैक है, मिचेल सेंटनर सात विकेटें ले रहा है। जडेजा अश्विन क्यों नहीं कुछ कर रहे? Bad luck.
बैड लक है, सीधी बात बता रहा हूं, बैड लक है, इसे कहते हैं बैड लक। इस विकेट पे बुमराह, इस विकेट पे अश्विन, इस विकेट पे जडेजा पी जाते हैं भाई, बैट्समैनों को पी जाते हैं, ऑस्ट्रेलियंस को पी जाते हैं। ये विल यंग और ये डैरल मिचेल मुचल से तो बड़े ही प्लेयर है ना, मार्नस लबुशैन और वो टुल्ला और वो स्टीव स्मिथ, जो रूट, वो तो बड़े प्लेयर हैं इनसे। उनको अगर ये पी गया तो इनको भी तो पी सकते हैं। इसका मतलब है सही सीधी बैड लक है। विराट कोहली पे मैं आया हुआ था, देखें विराट कोहली को पता है उसने रन करने हैं और मुझे बड़ी उम्मीद है विराट कोहली से कि विराट कोहली ने विराट कोहली अब अपनी प्रैक्टिस को डबल करेंगे, विराट कोहली अब ज़्यादा इन्वॉल्व होंगे गेम में और विराट कोहली को अब पता है अब अब रन करने पड़ेंगे, अब अपनी टीम को बचाने के लिए रन करने पड़ेंगे और इस टेस्ट मैच में विराट कोहली बचा सकते हैं अपनी टीम को। ये टेस्ट मैच नहीं साइड पे लगा हुआ सारी, ये ये सीरीज साइड पे लगी हुई है, डब्ल्यूटीसी फाइनल साइड पे लगा हुआ है, तो विराट कोहली को अब रन करने पड़ेंगे। जिस तरह रोहित शर्मा ने भी कुछ नहीं किया, जीरो रन थे रोहित शर्मा के। विराट प्लस रोहित, ये दो मेन प्लेयर हैं, अगर ये फॉर्म में नहीं आएंगे तो मसला बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि शुभमन गिल, जायसवाल ये बड़े टैलेंटेड प्लेयर हैं, लेकिन ये अभी बच्चे हैं, ये बच्चे हैं, फ्रंट से आके दिखाना पड़ेगा विराट को, रोहित को, क्योंकि वो बड़े प्लेयर हैं, वो अपने आप को प्रूफ कर चुके हैं, ये तो अपने अभी अपने आप को प्रूफ कर रहे हैं। बात आप मेरी समझ रहे होंगे, ठीक है। ऋषभ पंत 18, सरफराज 11। सरफराज बार बार एक ही शॉट पे आउट हो रहा है, वो उसका बल्ले ही घूम जाता है, ये थोड़ा सा मुझे आ, समझ नहीं आ रहा। जडेजा ने अड़तीस किए, मतलब इंडिया इंडिया 156 कर गया। न्यूजीलैंड 198 फॉर 5, न्यूजीलैंड के 301 की लीड है। अब ये लीड साढ़े तीन सौ तक जाती है, ये लीड 400 तक जाती है। अब इंडिया इंडिया इधर मैच में वापस आने के लिए कोई मिरेकल करना पड़ेगा, कोई बहुत बड़ा मिरेकल करना पड़ेगा। मिरेकल हो सकता है, देखो सिंपल सी बात है, आपके पास विराट कोहली है, आपके पास रोहित शर्मा है, आपके पास जायसवाल है, जिसके इसी साल टेस्ट क्रिकेट में दो डबल हंड्रेड है। कर सकते हो भाई, क्यों नहीं कर सकते? को, को, देखो जो कह रहा है ना कि इंडिया बुरा खेल रहा है, वो तो हेटर्स है, उनको साइड पे कर दो, वो हेटर्स है, उनको बाढ़ में गए वो। आप ये देखो कि आप कर क्या सकते हो, आप बहुत कुछ कर सकते हो। इसी इंडियन टीम ने पिछले टेस्ट मैच में करके दिखाया है, इस टेस्ट मैच में भी होगा। गेम सारी ये है कि अपने ऊपर फेथ रखना है भाई, अपने ऊपर फेथ रखना है और आप इजीली कर जाओगे। सुंदर ने अच्छी बॉलिंग की है, सुंदर ने आज भी जो है वो अच्छी बॉलिंग की है, विकेट्स ली हैं चार सुंदर ने, एक अश्विन ने विकेट्स ली है, विकेट ली है। मिचेल सेंटनर सात विकेटें, ग्लैन फिलिप्स दो, टिम साउथी एक, और अच्छी एक अच्छा टेस्ट क्रिकेट का दिन रहा। देखो न्यूजीलैंड एक ऐसी टीम है, केन विलियमसन के बावजूद ये डोमिनेट कर रही है, वो भी इंडिया में आके। बहुत बड़ी अचीवमेंट है न्यूजीलैंड के लिए। और न्यूजीलैंड यकीन करें, न्यूजीलैंड के पास कोई इतना बड़ा नाम नहीं है इस टाइम। रचिन रविंद्रा अभी अभी बन रहा है, not a big name, अभी बन रहा है। टॉम लैथम टेस्ट क्रिकेट का बहुत बड़ा नाम नहीं है।
डैरल मिचेल कोई टेस्ट क्रिकेट का बहुत बड़ा नाम नहीं है, जिस तरह केन विलियमसन या विराट कोहली है, कोई बड़ा नाम नहीं है उनके पास बैटिंग में। डेवन कॉनवे अच्छा प्लेयर है, लेकिन बहुत बड़ा नाम नहीं है, लेकिन वो अच्छा कर रहे हैं। क्यों? टीम वाइज परफॉर्मेंसेस आ रही हैं, सारे कुछ ना कुछ रन कर रहे हैं, वो ग्रुप ऑफ पीपल्स रन हो रहे हैं भाई, एंड पे आके टीम अच्छा कर रही है। तो इंडियन टीम को भी ये करना पड़ेगा इस टेस्ट मैच में। अभी न्यूजीलैंड बहुत आगे है और इतना आगे हो चुका हुआ है कि न्यूजीलैंड प्रॉपर प्रॉपर डोमिनेट कर रहा है और प्रॉपर इंडियन टीम इस टाइम बैकफुट पे लगी। और मुझे उम्मीद है, देखें मैं इंडियन क्रिकेट को बहुत टाइम से देखता आ रहा हूँ और मुझे पता है कि इंडिया अच्छा करेगा, मुझे बड़ा बिलीव है इस टीम पे, इस टीम के ऊपर, और इस टीम को मैंने हमेशा सपोर्ट किया और मैं अभी भी सपोर्ट करूँगा। मुझे उम्मीद है कि देखें ये डब्ल्यू टी सी फाइनल तक जाना, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी से पहले कुछ कुछ टफ कॉज लेनी पड़ेगी। मुझे लगता है, I think मुझे लगता है पुजारा को टीम में आना चाहिए। किसको लगता है यार? ये मैंने बोलना नहीं था, मैं बोल गया हूँ, फिर भी I think Pujara को टीम में आना चाहिए। किसको लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जिसकी जगह पे भी आए, जिसके नंबर पे भी आए, पुजारा को होना चाहिए। पुजारा से बड़ा डरता है ऑस्ट्रेलिया, ये बात माइंड में रखना। अब आते हैं पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड। पाकिस्तान की तरफ से भी सिर्फ सऊद शकील ने ही अच्छा किया, बाकी तो कुछ कर नहीं थे रहे। तो पाकिस्तान भी सुबह डिग गया हुआ था, लग रहा था कि ये गया पाकिस्तान, लेकिन सऊद शकील ने आके बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग की है, बहुत ज़बरदस्त खेला है सऊद शकील। और सऊद शकील ने फिर पाकिस्तान को जिस तरह ऐसी लाइन पे वो ले गया कि सीरीज़ जीतने वाली लाइन पे आ गया पाकिस्तान। देखो पाकिस्तान अपने घर में जीत नहीं था रहा, मतलब कितनी बुरी बात है, मतलब हम हम जीत भूल गए हुए थे। हमने क्या किया, हमने देखो हमने टफ कॉज ली, हमने घंटे को बाहर निकाला, लंगड़े को बाहर निकाला, नसीम शाह को बाहर निकाला, डोमेस्टिक को अंदर लेके आए। अब पाकिस्तान अच्छा कर रहा है। अब अभी भी दो इंग्लैंड के पेल दिए हमने सेकंड इनिंग्स में इंग्लैंड के। अभी पाकिस्तान ये टेस्ट मैच आराम से जीत सकता है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है कि भाई पुजारा को वापस आना चाहिए। रेहाने की मैं बात नहीं करूंगा, लेकिन पुजारा बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि आपके पास टेस्ट क्रिकेट में एक ऐसा प्लेयर होना चाहिए जो रोके, जो रोके, जो रोके। और पुजारा से बेहतर रोकता कोई नहीं है और पुजारा से बेहतर खेलता कोई नहीं है। पुजारा ने अभी भी रन किए हैं, टू डबल हंड्रेड वो करके गया है। तो पुजारा बहुत बड़ा प्लेयर है, पुजारा को रिस्पेक्ट देनी चाहिए। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में कौन कौन कहता है पुजारा है, मैं मेरा वोट है सबसे पहले कि पुजारा का नंबर आए, पुजारा को खेलना चाहिए और पुजारा की जगह बनती है, प्लेइंग इलेवन में बनती है। पुजारा बहुत ज़रूरी हो चुका हुआ है टीम में। और एक बात यह, और दूसरी बात इंडियन टीम के ऊपर भाई जितने भी फैंस हैं भाई वो फेथ रखो। इंडिया देखो अच्छा नहीं कर रहा, ये सबको पता है, उस तरह नहीं कर रहा। उस मैंने कम से कम इंडिया को घर में इस तरह खेलते पहले कभी नहीं देखा। मैं मैं अपनी बात करूँ तो जब से मैंने होश संभाली है जब से मैं देख रहा हूँ इंडिया इतना बुरा घर में नहीं खेला, ठीक है, जितना हो रहा है, जितना खेल रहा है। वो बैड लक है, मैंने आपको बता दिया कि बैड लक भी है, सारे सारी चीज़ें अगेंस्ट इंडिया जा रही है। अभी मैंने कमेंट्री में भी देखा सुनील गावस्कर, the great Sunil Gavaskar भाई, वो भी गुस्से में नज़र आ रहे थे। डीके ने जब क्वेश्चन किया कि आगे बड़ी सीरीज आ रही है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी, तो सुनील गावस्कर ने बोला अभी मेरे से इस बारे में बात ना करो, अभी ये बात करो कि इस मैच में क्या चल रहा है। मतलब वो भी तपे हुए थे। ऑब्वियसली बात है, जब आप एक दो गलत डिसीजन ले रहे हो तो जब बंदे को नजर आ रहा है तो obviously the great Sunil Gavaskar, दस हज़ार टेस्ट रन हैं भाई, बहुत बड़े प्लेयर थे वो। मतलब ऑब्वियसली बात है, फिर बंदा बाहर बैठ के थोड़ा सा तपता है और हमें इस बात को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा as a as a as a cricket fan, as a Virat Kohli fan, as a Indian cricket fan, मुझे भी इस बात को समझना पड़ेगा। और देखें, मैं हूँ पाकिस्तानी, लेकिन मैं इंडियन क्रिकेट का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, ये आप सबको पता है। इस टाइम जो इंडिया गलत कर रहा है वो हम सबको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा और चीज़ें बेहतर होंगी। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी से पहले अगर बेहतर हो जाएंगी तो भाई ऑस्ट्रेलिया पिल जाएगा। ये गुस्सा फिर सारा सोचो, ये सारा गुस्सा ऑस्ट्रेलिया पे उतर जाएगा। अब आते हैं पाकिस्तान वर्सेस श्रीलंका, जो इमर्जिंग एशिया कप चला है। पाकिस्तान को पेल दिया पकड़ के श्रीलंका ने। हमारा पीएसएल का टैलेंट धुल गया, हमारे पीएसएल के टैलेंट को पकड़ के बजा दिया है श्रीलंका ने। और दो ही टीमें हमें अच्छी मिली थी, एक मिली थी इंडिया, एक श्रीलंका, और उसके आगे हमारा पीएसएल का टैलेंट ऐसा पिला है, ऐसा पिला है, ऐसा पिला है कि मैं कहता हूँ डब्बे में बंद कर दिया उनको, डब्बे में बंद करके मारी है इनकी, यकीन कर लें। इनकी ना बॉलिंग चली है, ना इनकी बैटिंग चली है, ना इंडिया के सामने ना श्रीलंका के सामने। ये यूएसए को, वो यूएई, हांगकांग को हरा के अपने आप को बड़े तीस मार हान समझ रहे थे और घंटे के ये देखो पीएसएल को तो मैं लीग लीग मानता ही नहीं हूँ। पीएसएल में जो टैलेंट निकलता है वो कभी बड़ा टैलेंट था ही नहीं, ना कभी बड़ा टैलेंट बनेगा। आईपीएल का टैलेंट कर रहा है परफॉर्म, इवन के श्रीलंका का टैलेंट भाई वो यंग टैलेंट अच्छा कर रहा है, वो फाइनल में जा चले गए हैं, हाँ हाँ नो वेह लो बाहर हो गए हैं। तो ये चीज़ें भी आपको देखनी पड़ेंगी, ये चीज़ें भी आपको सोचनी पड़ेंगी कि आप क्या कर रहे हो। बाकी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दें। और विराट कोहली के जितने भी फैंस हैं, ऑब्वियसली हम सब दुख में ही है कि विराट के बल्ले से देखिए, मैं भी ज़िंदगी में एक बार विराट की टेस्ट पीक देखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि वो विराट की एक बार एक बार बस विराट की टेस्ट पीक मैं देख लूँ, क्योंकि जो विराट टेस्ट क्रिकेट में करता था ना वो कोई नहीं कर सकता यार, वो कोई भी नहीं कर सकता। हमें हमें पता है विराट कोहली ने टेस्ट क्रिकेट में क्या क्या किया हुआ है और क्या पीक थी विराट की। बाकी वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं यार आपसे नेक्स्ट टाइम। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। आज वीडियो उस वे में नहीं बनी जिसमें मैं बनाता हूँ, क्योंकि मैं बड़ा परेशान भी हूँ विराट के। तो विराट का आज इस तरह आउट हुए हैं ना, वाह वो बॉल इतनी मुश्किल नहीं थी लेकिन विराट ने मुश्किल बना दी थी। और चलें, उम्मीद करता हूँ अगले मैच में अच्छी इनिंग आएगी। बाकी मिलते हैं जी यार, खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।